कील मुहा से पिंपल्स की प्रॉब्लम जवानी में कोमन होती है और 15-25 साल के बीच तो लगबग सभी को पिंपल्स निकलते हैं किसी को ज़्यादा स्ट्रेस से या जनेटिक लिए भी ये प्रॉब्लम होती है ऐसा हमने हजारों लाखों लोगों की जीवन में देखा है तो जिनको ये पिंपल्स की प्रॉब्लम किसी भी कारण से है चाहे वो जनेटिक है चाहे वो जवानी के कारण से है तो किसी भी तरह की पिंपल्स होने पर एक तो पानी का प्रयोग ज़्यादा करें और उसमें भी खास करके लोकी का जूसी दी पी सकें आउले की रसके साथ तो और अच्छी बात है जितने भी गरम मसाले हैं या गरम चीजे हैं उससे पिंपर्स बहु जादा हो जाते हैं वैसे तो किसी किसी को गुड़ खाने से जादा पिंपर्स हो जाते हैं किसी को और भी कोई गरम चीज खाते हैं तो उससे पिंपल्स हो झाते हैं तो खाने पीने में गरम चीज़ों से बचें ज़ादा नमक, मिठ़ा ये भी पिंपल्स को बढ़ाता है और सुबा उठकर पानी जरूर प्यूर पींए दिन में तीन सी चार लिटर लेकिट पानी आम क इसका पूरा उपचार है अहरोपेथ में जो दवाइं दी जाती है उससे ततकाल आपको से लाप पा सकते हैं अब बहुत जादा पिमपल्स होने पर तो श्टिराइट दे दिया जाता है जो बहुत डिंजर्स होता है उससे डाइबटीज हो जाता है और उससे हमारी हड्डियां कमज़र हो जाते है पूरा इम्मेंस सिस्टम हमारा उससे खराब हो जाता है तो पिमपल्स के लिए सबसे अच्छा होता है गरे लोग उपचार के तोर पर तो आप निम के पत्ते पासाथ सबसे खा सकते है और चिरायता का गिलोई का पानी पी सकते है वह पिमपल्स के लिए बहुत अच्छा होता है काया कल पोटी हम बनाते हैं उससे हमने देखा है दो दो गुली सुबह शाम खालेते हैं खाली पेट तो उससे पिमपल्स ठीक हो जाते है अलिवेरा जैल लगाने से भी पिमपल्स में जबरतस दिलाब होता है और जिनकी आलिवेरा पीना भी और अलिवेरा जैल लगाना भी ये दोनों ही पिमपल्स के लिए बहुत अच्छे उपाए हैं कायकल्पकवात पिया भी जा सकता है जिनको ज़्यादा पिमपल्स की प्रब्लम रहती है वो एक चमचे एगलाश माने में पकाए हैं और पचास कर में जातों च्छन की पीले मामन जिष्ठाराद्यारिष्ट और खदिरारिष्ट ये दोनों ही पिमपल्स के लिए बात अच्छे हैं इनका भी उप्योग करके आप पिमपल्स से बच सकते हैं ऐसी बहुत सी चीजें हैं जिनको जैसे मशूर की डाल है उसको आटा है उसको पाने में ब्यूग करके लगा दिया उससे भी बच जाते हैं पिमपल्स से और पका हुआ पपीता पका हुआ केला उसका भी आप लेप लगाते हैं इससे पिंपल्से और खीरा भी लगाते हैं उससे विठंडक मिलती है चमड़ी को और उससे सफाई हो जाती है पिंपल्से लेकर कि इस सभी प्रकार के चर्म रोगों में प्रणयाम अदभूत लाप करता है जिनको वर्षों से पिंपल्स होते थे जिनको दस दस पंदरे पंदरे साल से सुराइसिस की प्रोब्लम थी एक्जिमा की प्रोब्लम थी यहां तक की लिकोडर्मा और स्क्रोडर्मा की प्रोब्लम थी उनको भी हमने प्रणयाम से अच्छा किया इसलिए जिनको भी पिंपल्स या और भी कोई भी चर्म रोग है स्किन डिसाउडर से विससभी भस्तरी का, कपाल भाती बाहिय प्रणायाम और अनुलोम बिलोम प्रणायाम तो जरूर किया करें ब्रहाम लिद्गीत प्रणायम भी बहुत जरूरी है स्किन रोगों के लिए क्योंकि चर्म रोगों का एक बहुत बड़ा कारण स्टरेस भी है तो प्रणायाम से हम तनाव मुक्त हो जाते हैं और प्रणायाम से मारा लीवर भी अच्छा हो जाता है और जब आप स्टरेस फ्री होते हैं और आपका लीवर अच्छा होता है तब आप चर्म रोगों से बच जाते हैं इसलिए भस्तरी का ये पांच मिनट और कबाल भाती 10-15 मिनट होसे की तबाही प्रणायमे कर लेना तीन सी पांच बार फिर आनलो मिलों 10-15 मिनट फिर भ्रामरी और उर्दगीत तीन तीन बार पांच माच बार जरूर करें तो आपको ने तो पिंपल सहोंगे और नहीं कोई और दूसरी स्किन डिसोडर्स स्क शरुड़र्स